हाय एवरीवन, मैं शान अंसारी आपका अपने चैनल automation fever में स्वागत करता हूं। आज हम एक बहुत ही अच्छी ऑटोमेशन पे काम करेंगे। हमारे पास एक json की फाइल है, इस फाइल में यूजर्स की हमारे पास डिटेल्स है, ओके। और ये जो डेटा है हमारा json के फॉर्मेट में है। एक्चुअली एक एपीआई को कॉल करके उसका जो रेस्पॉन्स आया है उसको हमने json file में स्टोर करा दिया है। अब हमको क्या करना है, VBA में regex का यूज करके json file में जो यूजर डिटेल्स है उसको हमें यूजर डेटा नाम की इस सीट में एक्सट्रैक्ट करना है। मैंने इसका कोड पहले से लिख लिया है, आपको एक बार रन करके दिखाता हूं। मैं इस बटन पे क्लिक करता हूं, देखो कितनी फास्ट इसने json की फाइल से डेटा एक्सट्रैक्ट करके हमारी excel की यूजर डेटा नाम की सीट में अपडेट करा दिया है। किसी json की फाइल से हम डेटा किस तरीके से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं regex का यूज करके, आपको बिल्कुल step-by-step मैं सिखाता हूं। अल्ट एफ इलेवन की प्रेस करके वीबी एडिटर वाली विंडो को हम ओपन कर लेते हैं। सबसे पहला काम जो आपको करना है वो दो लाइब्रेरी को अपने VBA के प्रोजेक्ट में ऐड करना है। पहली होगी आपकी regex की लाइब्रेरी और दूसरी होगी आपकी माइक्रोसॉफ्ट स्क्रिप्टिंग रन टाइम। जो हमारी दूसरी वाली ये लाइब्रेरी है इसका यूज करके हम json की फाइल से डेटा रीड करेंगे। हमने पहले ही इन दोनों लाइब्रेरी को अपने VBA के प्रोजेक्ट में ऐड कर लिया है, तो सीधे ही हम एक मैक्रो बनाते हैं। सब लिखते हैं, उसके आगे मैक्रो का नाम हम लिख लेते हैं एक्सट्रैक्ट यूजर डिटेल्स नाम से मैं मैक्रो बना ले रहा हूं। अब देखो सबसे पहला काम हमें क्या करना है कि हमारे पास json की जो ये फाइल है इससे डेटा रीड करना है। तो इसके लिए हमें फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ेगी। तो हम दो वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, एक एफएसओ नाम से जिसका डेटा टाइप हम रखेंगे फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट क्लास, और दूसरा हम कर लेते हैं json file के नाम से और इसका डेटा टाइप हम रख लेंगे text string. File system object class का एक इंस्टांस बना लेते हैं जिसके लिए हम लिखेंगे set FSO equal to new scripting dot file system object. FSO का इंस्टांस हमने बना लिया। अब हमें ओपन करनी है json वाली फाइल को। सो json की फाइल को ओपन करने के लिए हमें एक मेथड मिलेगा एफएसओ में। हम लिखेंगे FSO dot open text file.
ओपन टेक्स्ट फ़ाइल का यूज़ करके हम टेक्स्ट फ़ाइल को भी ओपन कर सकते हैं और json की फ़ाइल को भी ओपन कर सकते हैं। अब इसका जो पहला पैरामीटर है ये फ़ाइल नेम है। जो फ़ाइल है हमारी json की, इसका पूरा पाथ हमें देना है। तो इसके नेम को कॉपी करते हैं और हमारी VBA की फ़ाइल यहाँ पे रखी हुई है, तो दिस वर्कबुक डॉट पाथ करके करंट फोल्डर का पाथ मुझे मिल जाएगा। इसके अंदर मेरी फ़ाइल है, उस फ़ाइल का नाम दे दें। और जो हमें ओपन करनी है ये json वाली फ़ाइल, इसको रीड करने के लिए ओपन करना है, तो जो इसका आईओ मोड है हम वो दे देंगे फॉर रीडिंग। आईओ मोड मतलब इनपुट आउटपुट मोड। और जो ये फ़ाइल ओपन होगी इसके रेफरेंस को हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया था ऊपर, उसमें करा लेंगे स्टोर। उसके लिए लिख देंगे set JSON file equal to F S O dot open text file. अब अगर हमने एक फ़ाइल को ओपन की है तो सबसे लास्ट में इसको क्लोज भी कराना होगा, तो हम सबसे लास्ट में json file डॉट क्लोज लिख देते हैं। ऑल राइट, सो आगे बढ़ने से पहले एक बात मैं जानना चाहूंगा कि क्या कभी आपने json की फ़ाइल से डेटा रीड करने की कोशिश की है या कभी रीड किया है? अगर आपने किया है तो आप कमेंट बॉक्स में यस लिख देना, नहीं किया है तो नो लिख सकते हैं आप। json की फ़ाइल को ओपन हमने करा लिया है। अब इस फ़ाइल में जो हमारा डेटा है उसको रीड कराते हैं। उसके लिए ना एक वेरिएबल हम बना लेते हैं json डेटा स्ट्रिंग के नाम से। टाइप जो होगा इसका हम स्ट्रिंग रखते हैं, ठीक है। और रीड करने के लिए हम लिखेंगे JSON file dot read all वाला मेथड, और रीड करके जो भी हमारा डेटा आएगा उसको स्टोर हम करा लेते हैं json डेटा स्ट्रिंग के इस वेरिएबल में। और json फ़ाइल का जो डेटा है वो रीड करके सही से आ रहा है कि नहीं ये चेक करा लेते हैं। एक काम करते हैं, मैसेज बॉक्स में जो भी डेटा इस वेरिएबल में आ रहा है उसको प्रिंट करा के एक बार देख लेते हैं। तो हम लिखते हैं message box equal to JSON data string. Run करते हैं कोड को। सो आप देख सकते हैं मैसेज बॉक्स में हमारा डेटा परफेक्टली आ रहा है। ओके, तो मैसेज बॉक्स हमने चेक करने के लिए यूज किया था, इसको अब उड़ा देते हैं। अब देखो यहाँ पर हमने json फ़ाइल को ओपन कर लिया और उसका डेटा भी हमने रीड कर लिया। अब जो मेन काम है वो हमारा ये है कि हमें regex का ना पैटर्न बनाना है। उसके लिए हम क्या करते हैं, जो json का हमारा डेटा है इसको पूरे को कॉपी करके हम regex 101 में लाके पेस्ट कर देते हैं। और लेफ्ट साइड वाला जो ये सेक्शन है यहाँ पर हम डॉट नेट सेलेक्ट कर लेते हैं। अब जो हमारा मेन काम रहेगा वो यहाँ पर बनाना रहेगा पैटर्न।
सो जरा अगर आप गौर से देखो तो यहाँ पर ना json का डेटा एक पर्टिकुलर पैटर्न में है कि आईडी लिखी है, उसके आगे कॉलन है, स्पेस है और फिर एक नंबर होगा। इसी तरह email, first name, last name और अवतार का यहाँ पर हमारा पर्टिकुलर पैटर्न है। तो चलो हम बनाते हैं पैटर्न। हमें डेटा कहाँ से एक्सट्रैक्ट करना है, जहाँ पर आईडी लिखा हो उसके आगे कॉलन हो, ठीक है, फिर एक स्पेस। तो स्पेस के लिए हम एक स्पेस डाल सकते हैं या फिर स्लैश एस लिख सकते हैं स्मॉल में। उसके बाद क्या हो, डिजिट होगी। डिजिट कितनी भी हो सकती है, एक हो सकती है, दो हो सकती है या उससे ज्यादा हो सकती है। तो हम स्लैश डी लिखेंगे और उसके आगे लगा देंगे प्लस, ठीक है। अब देखो ये आईडी जहां जहां भी है सही से आइडेंटिफाई कर रहा है। अब जो ये आईडी है इसको एक ग्रुप में डालना है हमें, तो जो ये डी है स्लैश डी प्लस, इसको ना ब्रैकेट के अंदर कर देते हैं बंद। तो देखो ग्रुप वन में हमारी आईडी निकल निकल के आ रही है। ऑल राइट, अब यहाँ पर डेटा एक्सट्रैक्ट करने के लिए ना हम दो तरीके से काम कर सकते हैं। पहला तो ये कि जैसे मैंने ये आईडी निकालने के लिए एक सिंपल सा पैटर्न बनाया है, ऐसे ही पांच पैटर्न हम बना ले, ईमेल के लिए अलग, फर्स्ट नेम के लिए अलग, ओके, लास्ट नेम के लिए अलग, अवतार के लिए अलग, और फिर उन पांचों पैटर्न को अलग-अलग हम VBA कोड में यूज कर ले। ये जो तरीका होगा इसमें ना काफी लंबा चौड़ा VBA का कोड आपको लिखना पड़ जाएगा। और मैं आपको शुरू से ही सिखाता आया हूँ कि सबसे अच्छा प्रोग्रामर वो होता है जो कम कोड लिखे और ज्यादा काम करे। तो हम ऐसा तरीका देखते हैं जिससे ना आपको थोड़ा सा कोड लिखना पड़े। तो देखो अलग-अलग पैटर्न बनाने की बजाय ना एक ही पैटर्न बनाते हैं और उस पैटर्न को VBA में यूज करके हम जो जो डिटेल हमें एक्सट्रैक्ट करनी है हम कर लेंगे। तो हम ग्रुप बना लेंगे, जैसे हमने आईडी का ग्रुप बनाया है इसी तरीके से email, first name, last name, avatar सबके ग्रुप बना लेंगे। अब देखो आईडी से आगे हमें निकालनी है ईमेल। अब आईडी जहां खत्म हो रही है उसके बाद एक कोमा लगा हुआ है, तो हम यहाँ पर भी अपने पैटर्न में कोमा देते हैं। इसके बाद देखो एक न्यू लाइन है, तो न्यू लाइन के लिए हम क्या करते हैं, स्लैश स्मॉल एन देते हैं। और न्यू लाइन के बाद देखो आप कुछ स्पेसेस हैं, इसके लिए हम क्या करेंगे, स्पेस दे देंगे, मतलब स्लैश एस और फिर प्लस लगा देंगे। हम यहाँ पर आ गए हैं, उसके आगे क्या लिखा हुआ है आपका ईमेल, ईमेल के आगे एक कॉलन लगा है और उसके आगे एक सिंगल स्पेस है।
फिर हमारी ये ईमेल आईडी लिखी हुई है और ईमेल आईडी के बाद ना एक कोमा होगा। तो हम यहाँ ईमेल आईडी निकालने के लिए पैटर्न बनाएंगे, उसके बाद एक कोमा है। अब देखो इसको ना हम ब्रैकेट के अंदर कर देते हैं बंद, क्योंकि मुझे एक ग्रुप बनाना है। वैसे तो ईमेल आईडी के लिए ही एक लंबा चौड़ा पैटर्न बन जाता है, पर ना बहुत सिंपल सा मैं आपको इसमें सिखाता हूँ, क्योंकि मेरा डेटा जो है ना उसमें देखो ईमेल लिखा हुआ है, कॉलन है, उसके बाद एक स्पेस है, फिर ईमेल आईडी होगी और इसके बाद में एक कोमा होगा। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि ईमेल मैंने दे दी है, कॉलन दे दिया है, एक स्पेस दे दिया है, उसके बाद जितने भी करेक्टर हैं कोमा से पहले वो सारे मुझे चाहिए। तो उसके लिए मैं एक डॉट लगा सकता हूँ, उसके बाद स्टार दे सकता हूँ। तो इसका मतलब है कि जो भी लिखा हुआ है कोमा से पहले सब मुझे दे दे। उसने ईमेल दे दी है और देखो ईमेल हमने एक्सट्रैक्ट यहाँ पे कर ली है अच्छे से, ठीक है। ग्रुप टू में हमारी ईमेल आ गई है। ईमेल के बाद न्यू लाइन है और फिर हमारे कुछ स्पेस है तो हम स्पेस दे देते हैं, स्लैश एस प्लस, उसके बाद फर्स्ट नेम लिखा हुआ है तो हम फर्स्ट अंडरस्कोर नेम दे देंगे, फिर एक कॉलन है और उसके बाद एक स्पेस है, सो एक कॉलन, उसके बाद एक स्पेस और उसके बाद हमारा नेम होगा। तो ब्रैकेट के अंदर नेम में क्या होगा कि सारे वर्ड होंगे। वर्ड के लिए हम ना स्मॉल में डब्ल्यू यूज कर सकते हैं और कितने भी लेटर हो सकते हैं वर्ड में, तो हम एक प्लस लगा देंगे, ब्रैकेट को बंद कर देंगे। तो हमारा देखो एक ग्रुप में फर्स्ट नेम भी निकल के आ गया और फिर फर्स्ट नेम जहां पे एंड होगा उसके बाद एक कोमा है और फिर एक न्यू लाइन है, तो हम एक कोमा देंगे, न्यू लाइन के लिए स्लैश एन दे देंगे, उसके बाद स्पेस है मल्टीपल तो स्लैश एस प्लस दे देंगे, उसके बाद क्या लिखा हुआ है लास्ट अंडरस्कोर नेम, एक कॉलन, फिर एक स्पेस, ठीक है। उसके बाद क्या है हमारा कि कुछ करेक्टर होंगे तो ब्रैकेट के अंदर वही हम देंगे स्मॉल में डब्लू प्लस और ब्रैकेट बंद कर देंगे। तो देखो एक ग्रुप में हमारा अब लास्ट नेम भी आ गया है। अब अवतार रह गया है उसको भी निकाल लेते हैं, उसके लिए एक हमारा कोमा है, फिर एक न्यू लाइन है, फिर स्पेस है कुछ, फिर अवतार लिखा हुआ है, फिर एक कॉलन है, फिर स्पेस है और उसके बाद जो भी लिखा हुआ है सब चाहिए हमें। सो हम ब्रैकेट के अंदर डॉट स्टार लिख देते हैं। हमारा पैटर्न बन गया है।
और अगर यहाँ पर आकर हम चेक करें तो देखो हर ग्रुप में हमारी करेक्ट इंफॉर्मेशन आ रही है। ग्रुप वन में हमें आईडी मिल रही है, ग्रुप टू में हमें ईमेल, ग्रुप थ्री में फर्स्ट नेम, ग्रुप फोर में लास्ट नेम और ग्रुप फाइव में हमारा क्या है, अवतार है। सो पैटर्न तो हमने बना लिया है। अब हमें VBA का कोड लिखना पड़ेगा इस पैटर्न को यूज करने के लिए। अब यहाँ पे ना एक कैच है, ओके, जो regex में हमने ये ना स्लैश एन यूज किया है इसको हमारा VBA सपोर्ट नहीं करता है। अब इसका अल्टरनेटिव हमें ढूंढना पड़ेगा। regex 101 के अकॉर्डिंग ये जो हमारी regex है परफेक्ट है, ये काम करनी चाहिए। पर अगर आप इस पैटर्न को कॉपी करके अपने कोड में यूज करने की कोशिश करेंगे तो ये बिल्कुल काम नहीं करने वाली है। इसका क्या अल्टरनेटिव है, किस तरीके से न्यू लाइन करेक्टर हम VBA में देते हैं, मैं भी आपको थोड़ी देर में सिखाऊंगा। चलो VBA एडिटर में चलते हैं और regex के लिए कोड लिखते हैं। वेरिएबल बनाते हैं regex के लिए। वेरिएबल का नाम regex रख लेते हैं और इसका डेटा टाइप हमारा क्या रहेगा, reg exp क्लास। इसका एक इंस्टांस क्रिएट करते हैं, set reg x equal to new reg exp लिख के और अपना पैटर्न दे देते हैं हम reg x dot pattern equal to जो पैटर्न हमने बनाया है इसको सेलेक्ट करके कॉपी करते हैं और डबल कोट के अंदर यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं। फिर जो हमारा regex है इसको हम ग्लोबली यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर एक हमें ग्लोबल प्रॉपर्टी मिलेगी, इसको ट्रू कर दो और एक हमारी यहाँ पे ना मल्टी लाइन है, इसको भी ट्रू कर दो। तो हमें जो अपनी regex चलानी है वो ग्लोबली चलानी है और मल्टी लाइन में हमें चलानी है। ऑल राइट, अब एक और वेरिएबल की हमें जरूरत पड़ेगी, बना लेते हैं। इसका नाम हम मैच कॉल रखते हैं और उसका जो डेटा टाइप रहेगा वो हमारा मैच कलेक्शन क्लास होगा। अपनी regex को एग्जीक्यूट कराते हैं, जिसके लिए हम reg x dot execute लिखेंगे और फिर ब्रैकेट के अंदर हमें देनी होगी स्ट्रिंग। स्ट्रिंग कौन सी है हमारी, json का डेटा हमारा json डेटा स्ट्रिंग नाम के वेरिएबल में है, तो यहाँ पर वो वेरिएबल हम कर देंगे पास। और क्योंकि हमें मल्टीपल वैल्यू मिलने वाली है इस regex से, सो जो भी वैल्यू आएगी उसके लिए हमने जो वेरिएबल डिक्लेयर किया है मैच कलेक्शन क्लास का, उस वेरिएबल में करा लेंगे स्टोर। और अब इस कलेक्शन में क्योंकि मल्टीपल वैल्यू है तो इस पे हमें लूप चलाना पड़ेगा। एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं लूप के लिए, आइटम नाम से, इसका डेटा टाइप वेरिएंट रखेंगे और फॉर ईच लूप हम यहाँ पे लगा देंगे। फॉर ईच आइटम किसमें, इन मैच कॉल, और नेक्स्ट आइटम लिख के लूप को कर देंगे बंद। अब इस लूप के अंदर हम सारा डेटा अपने इस आइटम से निकालते हैं और सीट में राइट कराते हैं। सो, क्योंकि ये फॉर ईच लूप है तो हमें एक और वेरिएबल चाहिए होगा लूप के लिए। मैं एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बना देता हूँ, आई नाम से एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बना देते हैं। और क्योंकि हमने जो डेटा राइट कराना है वो सेकंड रो से कराना है, तो लूप के बाहर आई की वैल्यू कर देता हूं मैं टू, ठीक है। और हमें डेटा कहाँ कहाँ राइट करवाना है, A B C D E in column में। तो यहाँ पर दूंगा मैं, देखो जो मेरी सीट है यूजर डेटा, इसका कोड नेम है सीट थ्री, तो मैं दूंगा sheet three dot range column A, जो रो है वो वेरिएबल आई से लाएंगे और डॉट वैल्यू इक्वल टू कैसे निकाल सकते हैं, आइटम डॉट सब मैचेस, और इसका जो पहला मैच होगा उसमें क्या होगी, हमारी आईडी होगी। अब इसी लाइन को मैं करता हूं कॉपी और नीचे ना फोर टाइम इसको कर देता हूं पेस्ट। कॉलम बी में मुझे क्या चाहिए, सेकंड ग्रुप में जो वैल्यू है। कॉलम सी में क्या चाहिए, जो थर्ड ग्रुप में वैल्यू है। कॉलम डी में क्या चाहिए, जो फोर्थ ग्रुप में वैल्यू है। और कॉलम ई में मुझको चाहिए जो फिफ्थ ग्रुप में वैल्यू होगी, जो कि अवतार होगा हमारा। ऑल राइट, तो डेटा तो हमने निकाल लिया सारा, पर जो हमारी ये रो है ना ये चेंज नहीं होगी, क्योंकि जो हम यूज कर रहे हैं वो फॉर ईच लूप का कर रहे हैं, तो इस आई में अपने आप इंक्रीमेंट नहीं होने वाला है, हमको करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम लिख सकते हैं i equal to I plus one, ठीक है। ऑल राइट, तो देखो हमारा कोड अगर एक्चुअल में देखें तो कोड हमारा बन गया है। ये कोड काम करना चाहिए पर करेगा नहीं, मैं एक बार ट्राई करके देखता हूँ। ओके, excel पे आते हैं हम और ये जो हमने बटन बना रखा है इस पर राइट क्लिक करके असाइन मैक्रो करते हैं और जो मैक्रो हमने बनाया है इसको इस बटन पे कर देते हैं असाइन। और मैं इस बटन पे क्लिक करूं तो देखो कुछ भी नहीं हो रहा है, क्योंकि जो हमारी regex है वो काम ही नहीं कर रही है। अब हम इस regex को काम कराते हैं, पैटर्न में थोड़े से हमें चेंजेस करने पड़ेंगे। ऑल राइट, अब मैं आपको बताता हूं कि इस पैटर्न में क्या थोड़ा सा चेंज करना है जो ये पैटर्न हमारा VBA में भी चलने लगे। तो देखो ये जो स्लैश एन है ये काम नहीं करता है, इसकी जगह ना हमें वीबी न्यू लाइन का यूज करना है। तो जहां जहां हमने स्लैश एन लगाया है उसको वीबी न्यू लाइन से रिप्लेस करना है। तो मैं यहाँ पर एक कोड लगाऊंगा, उसके बाद एम्परसेंड, फिर वीबी न्यू लाइन देंगे हम, वीबी न्यू लाइन, फिर एक एम्परसेंड और स्लैश एन को रिमूव कर दूंगा। तो जहां जहां न्यू लाइन वाला करेक्टर है उसको वीबी न्यू लाइन से मैं कर दूंगा रिप्लेस, और ये वीबी न्यू लाइन की जगह हो गया है VBA न्यू लाइन, तो इसे वीबी न्यू लाइन करता हूँ।
और इसको कॉपी करके जहां जहां स्लैश एन है उसको रिप्लेस करते जाते हैं वीबी न्यू लाइन से, ठीक है। ओके, हमारा पैटर्न रेडी हो गया है। एक गलती जो हमने यहाँ पे कर ली है, जो मैचेस है हमारे, जो ग्रुप्स है वो जीरो से स्टार्ट होते हैं, हमने वन से दे दिए हैं तो इसको जीरो वन टू थ्री और फोर कर देते हैं। सेव करते हैं, excel में आते हैं और अब ना मैं इस बटन पे क्लिक करके अपने मैक्रो को रन करता हूँ। देखो मैं क्लिक करूंगा और देखो परफेक्टली हमारे कोड ने काम किया है और json से सारी डिटेल उसने गेट की और हमारी यूजर डेटा वाली सीट में लाके राइट करवा दिया। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज हमने सीखा कि एक json की फाइल से किस तरीके से आप डेटा किसी पैटर्न के बेसिस पे regex का यूज करके एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और फिर आप किसी सीट में कैसे राइट करा सकते हैं। ये जो हमारी excel की फाइल है और json वाला जो डेटा है इसको ना मैं गिटहब पे अपलोड करके इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसकी प्रैक्टिस खुद से भी कीजिएगा। अचानक से ना एक क्वेश्चन मेरे माइंड में आया कि ये जो json का डेटा हमने रीड किया, ठीक है, json फाइल से, तो यूजुअली क्या होता है कि जब आप एक एपीआई को कॉल कराते हैं तो हमें json में रिस्पॉन्स मिलता है। तो मैं ये आप लोगों से जानना चाहूँगा कि क्या आपको VBA में पता है कि किस तरीके से हम एक एपीआई को कॉल करा सकते हैं? अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, और अगर आपको नहीं आता और आप सीखना चाहते हैं तो भी कमेंट बॉक्स में मुझको ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए, हमारे चैनल को subscribe कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। बाय।